और आपका मेरी इस वीडियो में स्वागत है। आज हम हिंदी पाठ्य पुस्तक का पहला पाठ आहा धरती कितना देती है, जो कि मैंने आपको पढ़ा दिया था, अब उसका सारांश हम पढ़ेंगे। ये पाठ कक्षा आठवीं का है तो चलिए अब हम इस पाठ के सारांश को पढ़ते हैं कि इसका क्या निष्कर्ष निकला, इसके द्वारा कवि क्या कहना चाहते हैं। तो इस कविता के जो कवि हैं वे सुमित्रा नंदन पंत जी द्वारा लिखी गई ये कविता है। बहुत ही सुंदर कविता है, आहा ये धरती कितना देती है। कविता में कविवर पंत ने स्वार्थ तथा भाग्यवाद के प्रति विद्रोह तथा परिश्रम, त्याग, परोपकार तथा मानवता के महत्व को दर्शाया गया है। आहा धरती कितना देती है कवि की मानवतावादी अभिव्यक्ति है। जब मनुष्य स्वार्थ से प्रेरित होकर कोई कार्य करता है तो उसका प्रतिफल अच्छा नहीं होता, किंतु जैसे ही वह परोपकार से प्रेरित होकर कार्य संपन्न करता है उसका फल अच्छा होता है। बच्चों, आपने देखा होगा जब आप किसी लालच से या स्वार्थ से कोई काम करते हैं तो उसका फल अच्छा नहीं निकलता, जबकि आप किसी पे परोपकार करते हैं, कोई त्याग करते हैं, कोई मानवता का कार्य करते हैं तो उसका फल जो होता है, उसका जो प्रतिफल होता है वे हमेशा अच्छा होता है। तो इस कविता के द्वारा भी कवि हमें त्याग, परोपकार, परिश्रम करने की सलाह देते हैं, समझाते हैं, जिसका फल हमेशा अच्छा होता है। इस कविता में एक बार कवि ने अपनी बाल्यावस्था में पृथ्वी में कुछ पैसे इस आशय से बोए थे, पृथ्वी मीन्स धरती में, कि उनमें से रुपयों के फल लगेंगे। उनका विचार था कि जिस प्रकार अन्न की खेती होती है उस प्रकार पैसों की भी खेती की जा सकती है, किंतु पैसों के पेड़ नहीं उगे और उनकी आशा पूर्ण न हो सकी। या सकी लिखा है, ये गलत है, तो यहाँ आएगा सकी। कुछ समय बाद आ, अपने आंगन में सेम के कुछ बीज बोए। कुछ ही दिनों में वे सेम के बीज फूट निकले। धीरे धीरे सेम की लताएं बढ़ने लगी, अनगिनत सेम की फलियां लगी। कवि के परिवार के सभी सदस्यों, पड़ोसियों, परिचितों ने उन फलियों को आनंद के साथ खाया।
कवि को जब धरती में पैसे बोने पर निराशा मिली थी तो उसे इस कथन को असत्य मान लिया था कि व्यक्ति जैसा बोता है वैसा ही पाता है, किंतु सेम की फलियां पाकर इस कथन की सत्यता का उसे ज्ञान हुआ। अब बच्चों शुरू में क्या हुआ, जब कवि ने क्या करा, पैसों को ज़मीन में बोया तो उससे उन्हें उसका प्रतिफल अच्छा नहीं मिला क्योंकि वो पैसों के पेड़ नहीं उगे। लेकिन बात तब इस बात से वो बहुत निराश हुए, लेकिन उन्हें ये लगा कि ये कथन बिल्कुल ही गलत है कि धरती में जैसा बोते हैं वैसा ही पाते हैं, ठीक है। लेकिन जब उन्होंने सेम की फलियां, सेम के बीज को उन्होंने धरती पे बोया तो उन्होंने पाया कि ये जो बात थी कि धरती में जैसा बोते हैं वैसा ही पाते हैं, ये बिल्कुल सत्य है। धरती अपने पुत्रों को बहुत कुछ प्रदान करती है। वास्तव में ये धरती माता के समान है। अपने पुत्रों के प्रति उसमें अपार स्नेह और ममता है। अतः कवि इस निष्कर्ष पर आता है कि समस्त धरती पर प्रेम, त्याग, सज्जनता, उदारता और मानवता का दाना बोना है, मानवता का विकास होना है, मनुष्य का श्रम सार्थक होगा। तो इस पूरी कविता में हमें यही सीखने को मिला कि हम धरती में जिस प्रकार से बोएंगे वैसा ही फल पाएंगे। आशा करती हूँ आपको ये पाठ अच्छे से समझ आया होगा।